हेलो गाइज क्या आप सीरी की फूल फॉर्म जानते हो अच्छा छोड़ो ये बताओ मुझे दुनिया में सबसे ज्यादा परमाणूबं किस देश के पास है अच्छा तो ये तो जानते ही होंगे कि चांद पर फूप से बरो बैग भी है ठीक है ठीक है अगर नहीं जानते तो टैन अमेजिंग फैक्ट्स यू सुड़नो फैक्ट्स नमबर टैन पूरी सीरी सीरी जिसे हम सबी इस्तमाल करते हैं तेरा बाप याद छोड़कर गया था कि तेरी माँ चोड़ो सब तो सीरी की फूल फॉर्म बिल्कुल सी है सीरी की फूल फॉर्म है इतने भारी भारी उसब्द सुनके कंफ्यूज मत होना इसका सिंपल सा और सीधा सा मतलब यह है ये आपके आवाज को पहचान कर, उसकी व्याक्था के लिए एक इंटरफेस प्रोवाइड करती है अब अगर हम इसके भी डीप में जाएं, आपके आवाज को पहचानती है, उसमें इसे कीवर्ड से निकालती है और वो आपको प्रोवाइड करती है और कीवर्ड क्या है आपके सब्ध ही इंटरनेट की दुनिया में कीवर्ड कहलाते हैं तो कैसी लगी आपको सीरी मेडम की ये फुल फॉर्म दोस्तों ये लीजिए कॉफी इसे खाएं या इसे पीएं दोस्तों अगर आप इस उपर वाली कॉटन कैंडि को खाने के बारे में सोच रहे हैं तो सोचना बंद कीजिए दोस्तों ये है कॉटन कैंडि कॉफी जो ज़्यादा तर चाइना और सिंगापूर में बनाई जाती है शौरी शिंगापॉर और अगर आप इसमें उपल लगी इस candy से confused हो रहे हैं तो मैं आपकी confusion अभी दूर करें देता हूं दोस्तों यह candy खाने के लिए नहीं है यह काफिझ मैं sugar mix करने के लिए है दोसमने के लिए से निकलने वाले steam से यह cotton candy धीरे धीरे पेवखलती है और कॉफी में धीरे-धीरे मिक्स होने लगती है और इस तरह इस कॉफी में सुगर मिक्स होती है जिसके बाद आप इस कॉफी को पीवी सकते हैं वैसे आप इस कॉफी को सुगर मिक्स होने से पहले पी सकते हैं आपकी मरजी बट ये वाला बट नहीं ये वाला इस कॉफी की प्राइस 700 से 800 रुपे है मेरी आपर से तर बिलकुल बाहर बट क्या पता आप मैं इसको रिच हो तो वह जाकर पी सकता है इसलिए मैंने ये फेक्ट बता है अगर आपको ये फेक्ट अच्छा लगा हो तो अपना प्यार कमेंट के साथ साथ सब्सक्राइब बटन पर भी दर्शाइएगा फेक्ट नमबर एट हूंस दा अर्थ चौंकिये गमत ये सिर्फ हाइप के लिए लिए लिखा है बट इट्स एबाट दा बिगेस्ट लेंड ओनर ओफ दा अर्थ दुनिया में सबसे ज़्यादा जमीन किसके पास है वैसे मैं पहले आप से पूछता हूं आपको कौन लगता है जेब बेजोस, इलान मस्क, वारन बफेट, बरनाड अनॉल्ट या बिल गेट्स या कोई और मेरे बताने से पहले अपना जवाब कमेंट में जरूर लिखेगा चलिए अगर आपने अपना आंस्वर लिख दिया है तो मैं पका कह सकता हूं कि आप पंद्रा और अलग अलग कंट्रियों पर रूल करती हैं तो अगर हम इनकी टोटल लेंड ओनिंग की बात करें तो वो पूरा बैठता है 6.6 बिलियन एकर्स यानि 1 बाई 6 ओफ दा अर्ट्स लेंड और दोस्तों अगर आपको ये जमीन कम लग रही है लाजे के लिए बता द हैं अगर इसे इंडिया के टोटल लेंड सर्फेस से कंपेर किया जाए तो यह है इंडिया जैसे आठ देसों के बरावर होगा वाव दोस्ते एक बाद बता दूं यह जमीन इनकी खुद की नहीं यह सिर्फ इस जमीन पर रूल कर सकती हैं लेकिन इसे सेल नहीं कर सकती ही इस तो इन कंट्री में इनका लॉच जलता है यह जो चाहे वो रूल बना सकती है और जो चाहे वो रूल हटा भी सकती है फैक्ट नम्बर सेवन कंट्री ऑफ एटॉमिक बॉम्स दूस्तों आगर मैं आपसे पूंचू कि दुनिया में सबसे ज्यादा एटॉमिक बॉम्स किस सबस्कों कि युव तरानος न्मर फाइव North Korea क्रेशा गइं नाजबर परबधिकीर के यी रूज ऑप जीट चुकlie है हमारे सकते बतन जो कि रडिल अब दबा करके ग्रेवी कर सकते हैं हें हें चलो मजा के पास साइड में अब आते हैं फेक्ट पर दोस्तों रसिया इसके पास दुनिया के लगवग 50% एटॉमिक बॉम्स है और इन्हें गिने तो यह लगवग 6400 एटॉमिक बॉम्स के लगवग होंगे अगर आपको इतने एटॉम बॉम्स कम लग रहे हैं तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि वर्ल्ड वर सेकेन में 1945 में जब यूएस जापन पर बॉम्स गिराए थे तो उन संक्या सिर्फ दो थी और उनका इंपक्ट हमें जापन पर आज भी देखने को मिलता है तो आप सोच ही सकत और इसे के साथ युएसे 5800 एटओमिक बॉम्स के साथ दूसरे नमबर पर आता है अगर हम इंडिया की बात करें तो वो पाकिस्तान से थोड़ा पीछ है पाकिस्तान के पास 160 एटओमिक बॉम्स हैं और इंडिया के पास लगबग 135 से लेकर 150 तक एटओमिक बॉम्स हैं बट यानि European Space Agency ने World's First Wooden Satellite जिसे उन्होंने WISA Woodset यानि Wisconsin Safety Analyzer Woodset का नाम दिया है, जिसे सौट में Woodset Wooden Satellite कहा जाता है, ये 2021 के लाश्ट तक लॉंच हो सकती है, दोस्तों ये सेटलाइट लकडी की बनी होगी जिसे पॉलिवुड कहा जाता है, दोस्तों पॉलिवुड में लकडी की पतली पतली पड़तों को चूपर गुलू या किसी और चीज के साथ स्ट्रॉंग तरीके से जोड़ा जाता है, इसमें कई लकडी की लेयर्स होती है, जिसके कारण यह बहुत मजबूत हो जाती है, ये सेटलाइट एक 10x10x10 cm की क्यूबि आराम से उठा लेंगे, इसमें इसको प्रोटेक्ट करने के लिए एलुमिनियम की एक थिन लेयर भी होगी, और इसमें एक सेलफी स्टिक के आगार का एक कैमरा होगा, जो इसकी और इसके आसपास के आबजेट की तस्वीर ले सकेगा, इस सेटलाइट को अर्थ के आपकेजनें जा रही है, इसपेस एजसेंसी पागल तो नहीं हो गई है, बिल्कुल नहीं दोस्तों, दोस्तों इस सेटलाइट का मकसद ये है कि अगर हम कोई लकडी की सेटलाइट पनाए, तो इस फेस की कंडिशन को भी एर कर पाती है, यह नहीं, अगर वो इसपेस की लीसन्स को सहन कर लेती है तो हमारे लिए बहुत फायदे में हो क्यूंकि अगर यह सफल हो जाता है क्या पता हमें एस पेस्मیں लगड़ी की सैटलाइस भी देखने को मिल सकती है और जिससे हमारी अर्थ पर मैटल की बहुत बचत होगी दोस्तों क्यूंकि कि हमारी अर्थ पर मैटल सीमित मात्रा में है और लकडियों को हम पेड़ों की मदद से ओगा भी सकते हैं तो इससे हमें मैटल की बचत भी होगी और क्या पता ये मैटल से सस्ता भी पड़ जाए दोस्तों ये सैटिलाइट न्यूजिलेंड में माहिया पेनिसला से लॉंच 5. हावसिप फ्लोड़ दोस्तों वैसे तो बहुत भारी होते हैं और बहुत बड़ी होते हैं लेकिन ये समंदर में तेरते कैसे हैं ये समंदर में डूवते क्यूं नहीं चलिए जानते हैं उससे पहले हमें दो कॉंसर्प्स को समझना होगा सबसे पहला डेंसिटी और किलोग्राम पर क्यूबिक मीटर होती है मींस अगर एक मीटर की क्यूब को पानी से बरा जाए तो वह एक हजार किलोग्राम में भर देती है तो वह पानी पर तैरने लगेगी अब जानते हैं उत्प्लावन बल दोस्तों यह न्यूटन के थडलो यानि रिपल्सिफ फोर्स की तरह है जब भी किसी चीज को पानी में डाला जाता है तो पानी उस पर ऊपर के और भी बल लगाता है तो इनी दो कॉंसर्प्ट को मिलाकर सिफ पानी में तैरता है दोस्तों आपने देखा होगा कि जो भी सिफ में ट्रेवलर्स होते हैं यानि जो भी यात्री सिफ में होते ह वो सिर्फ सिप की रूप पर होते हैं और सिप का ये वाला निचला वाला भाग खाली होता है और इसी के कारण इस भाग में बहुत हवा भरी होती है जिसके कारण सिप की डेंसिटी पानी से बहुत कम हो जाती है और सिप पानी में तैरने लगता है और दोस्तों इंजिनियर्स भी शिप में बहुत हलके हलके मेटल्स का यूज करते हैं ताकि शिप का वजन बहुत कम हो और आकार बड़ा हो दोस्तों यही कारण है शिप का आकार बहुत बड़ा होता है और सिप की डेंसिटी बहुत कम होती है जिसके कारण सिप समद्र में तैरने लगता है फैक्ट नमब system trigger हो जाता है और वहां पर बहुत सारी कोशिकां भीजने लगता है जिसके कारण वह पार कोशिकां से भर जाता है और से बहने के कारण वह भाग भर जाता है बड़ दोस्तों हमारे nervous system cells भीजता क्यों है दोस्ते इसका कारण है कि जब भी हमें दोस्तों इनसान बड़ा ही अजीब जानवर है इसने सिर्फ धरती कोई नहीं बल्कि चांद को भी चोड़ा दोस्तों चांद पर अभी जहां पर सिर्फ 12 लोग पहुंच पाएं वहां पर भी 200 तन कच्रा पड़ा है 200 तन यानि दो लाग किलो इस कच्रे में इस पर स्क्राफ चैटिलाइट और कुछ बैग पैक्स और कुछ 96 पूप से भरे होई यानि पौटी से भरे होई बैक्स आज भी पड़े हैं लेकिन यह वहां पर पहुंचे कैसे चलिए जानते हैं दोस्तों अपॉलो 11 जब नीला रमिस्ट्रॉंग और उनकी टीम चांद पर गई थी तो उन पर जाने में प्सा और नॉट फिश यह दोस्तों विर्श को पीटिगरी में नहीं रखा जकता है दोस्तों अठर revers की कैटिई में रखा जाता है asleep दोस्तों वेल्स के पास फेपडों ह nella की गल पड़े जिन से वे पानी अंदर सांस ले सकेpiejjust और दोस्तों white मेमोड्ड की तरह नतुने होते हैं जिनसे वह सांस लेती हैं और दोस्तों एक वील पानी यह यह अंदर दो से 1972 तक अपनी सांस रोक कर रख सकती है वित उसके बाद पानी की सतय पर सांस लेने के लिए आना ही पड़ता है और दोस्तों वेल्स वी मेमल्स की तरह बच्चे पैदा करती हैं और उन्हें दूद्ध पलाती हैं और इन्हीं प्रोपर्टीज के कारड़ वेल्स को मेमल्स की कैटिगरी में रखा जाता है फैक्ट नमबर वन बारे में ये फैक्ट बहुत ही कम लोग जानते हैं दोस्तों आप हिंदी संख्याओं को कहां तक गिन सकते हैं एक दो तीन चार पांच छे साट आट नो दस सो हजार दसाजार लाग दसलाग करोड़ अरव दसरव खरव लेकिन फिर खरव के बाद क्या दोस्तों खरव के बा थोड़ी सी नोलिज बड़ी हो तो इस वीडियो को लाइक शेर और इस पर कमेंट जरूर कीजेगा और सबसे बड़ी बात चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत वह लिएगा क्योंकि हम यहाँ पर ऐसे ही नोलिजिवल फैक्स और इंट्रेस्टिंग लाते रहते हैं त इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर की